हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary medicine review में। दोस्तों, आज मैं आपको L S D lumpy skin disease के बारे में बताने वाला हूँ कि ये बीमारी क्या है, कारण क्या है, फैलती कैसे है, लक्षण क्या है, निदान और उपचार क्या है, रोकथाम कैसे करें। और चिकित्सा में मैं Allopathic जो अंग्रेजी दवाएं आती हैं, आयुर्वेदिक दवाएं जो आती हैं, वो Homeopathic दवाएं जो आती हैं, मतलब आपको इंजेक्शन भी बता दूंगा और जो बोलस और टैबलेट आते हैं Allopathic में उनको भी बता दूँ बता दूंगा और आयुर्वेदिक जो चीज़ें यूज़ होंगी उनको भी इसी में एक्सप्लेन कर दूंगा। और जो भी दवाइयाँ होंगी, इंजेक्शन जो होंगे, वो जो वेटनेरियन है उनके सलाह पर ही इनको यूज़ करना होगा। और एक हफ्ते से बहुत सारे कमेंट आ रहे थे एलएसडी से रिलेटेड, तो इसी वजह से मैं आपको ये वीडियो देने वाला हूँ। तो वीडियो को देखिएगा, अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ कम से कम पाँच लोगों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये एक पूरी वीडियो सीरीज़ होने वाली है, पशुओं में रोग करके मैं आपको तमाम सारी बीमारियों के बारे में बताऊंगा और उनके मतलब पूरी की पूरी जानकारी उसमें दे दूंगा। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो lumpy skin जो डिजीज़ है ये विषाणुओं से होने वाला रोग है और ये कैप्रीपॉक्स वायरस से होता है। इसी की प्रजाति है सीपॉक्स वायरस और गोट पॉक्स वायरस। और जो वायरस होते हैं वो डीएनए और आरएनए से बने होते हैं और ये केवल जीवित कोशिका में प्रवेश कर वृद्धि करते हैं और अगर जीवित कोशिका से बाहर हो जाते हैं तो एकदम से बेकार हो जाते हैं जो विषाणु होते हैं वो। एलएसडी का जो पहला केस था वो अफ्रीका में उन्नीस सौ उनतीस में मिला था और भारत में मई 2019 में उड़ीसा के मयूरभंज में पहला केस मिला था इस एलएसडी का, आपका lumpy skin disease का। बीमारी फैलने का ढंग, मतलब कि किस तरह से बीमारी एक से दूसरे जानवर में फैलती है। तो जो रोग का विषाणु होता है वो आमतौर पर खून चूसने वाले जो कीड़े होते हैं, टिक्स होते हैं, चीचड़ होते हैं और जो भी बाह्य परजीवी में खून चूसने वाले होते हैं, उन्हीं से एक जानवर से दूसरे जानवर में फैलता है। जो जानवर बीमार है उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में जो भी जानवर आएगा तो उससे ये फैल जाएगा और ये ह्यूमंस में नहीं फैलता। यही गनीमत है कि ह्यूमंस में ये जो बीमारी है ये नहीं फैलती। बीमार पशु के लार से, नेज़ल डिस्चार्ज से भी ये फैलता है। इन्फेक्टेड सिरिंज के यूज से भी और जो भी इक्विपमेंट यूज़ किए जाते हैं अगर वो बीमार जानवर में यूज़ किए गए हैं और उसके बाद में दूसरे जो स्वस्थ जानवर है उसको यूज़ करेंगे तो भी वो इन्फेक्टेड हो जाएगा, उसमें भी ये बीमारी पहुंच जाएगी। सबसे ज़्यादा जो रोगी जानवर की देखभाल कर रहे हैं और जो स्वस्थ पशु की देखभाल कर रहे हैं, तो जो अगर एक ही आदमी है तो ये सबसे ज़्यादा फैलाने में यही फैलाएंगे सबसे ज़्यादा। और अभी मैं आगे आपको बचाव में बताऊंगा कि क्या करना रहेगा आपको सब कुछ। अगला है।
लक्षण क्या दिखाई देंगे आपके जानवरों में अगर एलएसडी है तो? तो देखिए, एक से चार, एक सौ चार से एक सौ छः डिग्री फ़ारेनहाइट तक का बुखार रहेगा आपके जानवरों को। पशु खाना पीना कम कर देगा, जुगाली कर नहीं करेगा, पशु सुस्त रहेगा, दूध की उत्पादक जो क्षमता होती है वो कम हो जाएगी, शरीर पर एवं पाँव में सूजन हो जाएगी और शरीर पर गांठें और चकत्तेदार छाले जो होते हैं वो पड़ जाएंगे और जो बाद में फूट कर जख्म बन जाएंगे, घाव हो जाएगा शरीर पर, छोटे छोटे घाव पूरे शरीर पर हो जाएंगे। ये इसके लक्षण हैं। पूरे शरीर पे गांठें ही गांठें हो जाती हैं। अब बात की जाए निदान की या चिकित्सा की, तो अभी तक कोई भी specific treatment lumpy skin disease का नहीं आया है। आज चार अगस्त 2022 है, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक तो कोई भी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं आया हुआ है इसका। हाँ, सबसे पहली बात, इसमें वैक्सीन आप लगवाएं, सरकार लगवा रही है। अगर नहीं लगवा रही है तो आप अपने आसपास के मार्केट से गोट पॉक्स वैक्सीन ला के लगवा सकते हैं। और जहाँ बीमारी आ चुकी है वहाँ तो कोई काम नहीं करेगा, जो ये इंजेक्शन है आपका पॉक्स वैक्सीन जो है गोट पॉक्स वैक्सीन, वो कोई काम नहीं करेगा। लेकिन जहाँ पे अभी बीमारी नहीं फैली है और आसपास के क्षेत्र में फैलना स्टार्ट हुई है तो आप वहाँ पे इसको वैक्सीनेट ज़रूर करवा दें अपने जानवर को। और गाभिन जानवरों में जो अंतिम महीना जिन जिनका चल रहा है उनको नहीं लगाना होता है। और बड़े जानवरों में पाँच एम एल सबकट लगाया जाएगा और छोटे जो बकरी के साइज़ के जानवर हैं उनमें एक एम एल लगाया जाएगा इस गोट पॉक्स वैक्सीन को। जिन जानवरों में ये बीमारी हो गई है, मतलब कि इन्फेक्शन हो गया है, तो वायरल जो डिजीज़ होती हैं उनका उपचार जो होता है वो लक्षण के आधार पर किया जाता है। और जो आपकी ये बीमारी है एलएसडी, इसका इंक्यूबेशन जो पीरियड है वो चार से चौदह दिन है पोस्ट इन्फेक्शन, मतलब इन्फेक्शन होने के बाद चार से चौदह दिन तक वो रहता है। तो आप जो है यहाँ पे एंटीबायोटिक जो ड्रग्स होते हैं और एंटी इन्फ्लामेटरी जो ड्रग्स होती हैं, इन सभी का यूज़ होता है। तो कौन-कौन सी दवाइयाँ आप यूज़ करेंगे, तो देखिए हर्बल स्प्रे, जो एंटीसेप्टिक हर्बल स्प्रेज आते हैं उनको आप वहाँ पे यूज़ करेंगे। जैसे चर्मिल आएगा, स्कैवॉन आता है, एल्मी एल्मीजॉल लोशन आता है, टॉपिक्योर स्प्रे आता है, ये जो मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएंगे ये सभी। दूसरा आपको इंजेक्शन यूज़ करना होगा तो वो होगा लेवामिसोल का इंजेक्शन। ये इम्यूनो मॉडुलेटरी इंजेक्शन है, ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ये एक एम एल प्रति तीस किलो बॉडी वेट पे लगाया जाता है, एक एम एल प्रति तीस किलो बॉडी वेट पे लगाया जाएगा और ये सबकट लगता है। पाँच कुंतल अगर जानवर है तो बीस एम एल आप सबकट लगा सकते हैं। तीसरी दवा एंटी हिस्टामिन जो इंजेक्शन आते हैं, जैसे एविल, एनिस्टामिन, सी पी एम जो आते हैं आपके, उनको लगाना होगा दस से पंद्रह एम एल डेली, एक द-, एक बार दिन भर में तीन दिन तक लगाया जाएगा। ये I am लगता है। दर्द सूजन को कम करने के लिए आप फ्लूनेक्सिन मैग्लूमाइन का इंजेक्शन लगवा सकते हैं, जैसे मैग्लूटाइन का इंजेक्शन आता है, मैगुलास्ट का इंजेक्शन आता है, इन सभी को आप लगवा सकते हैं। कोई भी एक, ये पाँच कुंतल पे बीस एम एल लगता है और चार कुंतल का है तो पंद्रह एम एल करके।
आप लगवा सकते हैं। I am आई वी किसी भी रूट से लगवा सकते हैं। दर्द और सूजन में ये राहत दे देता है। और पचवा है आप gram positive gram negative bacteria पर जो कारगर एंटीबायोटिक है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे सेफ्ट्रियाक्सोन सोडियम का आता है, अमोक्सिसिलिन सल्बैक्टम में आता है, और जैसे अमोक्सिरम हो गया, एक्सेप्ट होगा, सेफ्टी फोर्स, मतलब कि आप जो ग्राम पॉजिटिव ग्राम निगेटिव दोनों पे काम करने वाले जो एंटीबायोटिक्स हैं उनको लगवा सकते हैं। साढ़े चार ग्राम का बड़ा जानवर है तो उसमें लगवा सकते हैं। तो ये आप एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हैं। दर्द सूजन के लिए फ्लुनिक्सिन मेग्लुमाइन का इंजेक्शन यूज़ कर सकते हैं और एंटीहिस्टामिन का इंजेक्शन यूज़ कर सकते हैं, लेवामिसॉल यूज़ कर सकते हैं और आप एक विटामिन का इंजेक्शन भी यूज़ कर सकते हैं। आइवरमेक्टिन का इंजेक्शन लगवा दें, जिससे जू चीचड़ किलनी जो ऊपर लग रहे हैं, जो खून चूस के एक से दूसरे में फैलाते हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। तो चाहे आप डोरामेक्टिन चाहे आइवरमेक्टिन उसमें ज़रूर लगवा दें। अब Allopathic में अगर बोलस की बात की जाए टैबलेट में, तो एंटीबायोटिक टैबलेट में आप एमॉक्सिरम आता है, सेफ्टेक आता है, ओफ्लोकाइंड बोलस आता है, ओलोनसेफ बोलस। ये ओलोनसेफ अगर आपके यहाँ मिल जाए तो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है ये। आपका रोडेक फार्मा का आता है, ये डबल एंटीबायोटिक के साथ में आता है, सेफेक्सिम और ओफ्लॉक्सासिन डबल होता है इसमें। इन सभी में से किसी का भी अगर कोई भी मिल जाए, अगर वो ओलोनसेफ मिल जाए तो बहुत बढ़िया है, अगर नहीं मिले तो फिर आप कोई भी एमॉक्सिरम आपका सेफ्टेक ओफ्लोकाइंड कोई भी मिल जाए तो इनमें से किसी का भी आप उपयोग कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप एसिक्लोफिनैक पैरासीटामॉल सेरेसियोपेप्टिडेज वाला या फिर मेलॉक्सिकेम पैरासीटामॉल सेरेसियोपेप्टिडेज वाला फार्मूला का जो बोलस आता है, सेराकाइंड प्लस आता है, सेरेडी फोर्ट आता है, ऐसे करके मतलब सेरेसियोपेप्टिडेज वाले जो फार्मूला वाले आते हैं टैबलेट बोलस, उनको ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप टीनेटा का एक टीना मैक बोलस आ रहा है इस समय, फ्लुनिक्सिन मैग्लूमाइन का ये टैबलेट है, टीना मैक बोलस फ्लुनिक्सिन मैग्लूमाइन का टैबलेट है, इसको भी आप दे सकते हैं। एंटीबायोटिक लीजिए, एक दर्द और सूजन वाली जो गोली आती है एसिक्लोफेनाक पैरासीटामॉल सेरेसियोपेप्टिडेज या फिर फ्लुनिक्सिन मैग्लूमाइन वाला टैबलेट आता है उसको, साथ में एक प्रोबायोटिक टैबलेट, चाहे कोटास, बायो बूस्ट, क्यूरा बूस्ट कोई भी ले सकते हैं, उसको दीजिए। और अगर आइवरमेक्टिन का टैबलेट हाईटेक बोलस भी आप यहाँ पे ज़रूर दे दीजिएगा, और चाहे डोरामेक्टिन का इंजेक्शन या फिर हाईटेक का इंजेक्शन कोई भी लगवा सकते हैं। तो ये आप बोलस के तौर पे आप इसको दे सकते हैं। आग, अगला है आयुर्वेदिक दवा के तौर पे आप क्या यूज़ करेंगे। तो देखिए आयुर्वेदिक दवा के तौर पे पहला जो है वो है आप पान के दस पत्ते ले लीजिए, काली मिर्च दस ग्राम, नमक दस ग्राम, गुड़ जो है वो आवश्यकता अनुसार, इन सभी को पान के पत्ते, पान का पत्ता दस रहेगा, काली मिर्च दस ग्राम रहेगी और नमक दस ग्राम रहेगा। इसको अच्छे से पीस लीजिए, अच्छे से पेस्ट बना लीजिए और इसको गुड़ जो है गुड़ के साथ में मिला के थोड़ी थोड़ी मात्रा में दिन में आप तीन तीन घंटे पे, जैसे अभी आपने खिलाया फिर तीन घंटे बाद, फिर तीन घंटे बाद, ऐसे करते हुए आप खिलाइए। और जैसे पहला दिन जब रहेगा उस दिन आपको तीन तीन घंटे पे देना रहेगा और अगले दिन से आपको दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम करके देना रहेगा। यही आपका जो पान का पत्ता है, काली मिर्च है और नमक है, और गुड़ के साथ मिला के इसको दीजिए, बहुत ही शानदार ये रिजल्ट देता है, आप इसको खिलाना होता है। या फिर दूसरा है दूसरा, आप लहसुन की दो कलियाँ ले लीजिए और धनिया दस ग्राम, जीरा दस ग्राम, तुलसी जी का पत्ता जो होता है वो एक एक मुट्ठी आप लीजिए, तेज़ पत्ता जो होता है वो आपका दस ग्राम, काली मिर्च दस ग्राम, पाँच पान का पत्ता, दो छोटे प्याज, हल्दी पाउडर दस ग्राम और चिरायता के पत्ते का पाउडर तीस ग्राम, बेसिल का पत्ता एक मुट्ठी, बेल का पत्ता एक मुट्ठी, नीम का पत्ता एक मुट्ठी और गुड़ जो है वो सौ ग्राम। इसको खूब अच्छे से पीस कर पेस्ट बना लीजिए और ये दो खुराक रहेगा। दो खुराक ये पूरा का पूरा है। इसको भी आपको सुबह दोपहर शाम तीन बार देना है, या फिर आप जो पहला मैंने बताया वो आप कर सकते हैं, या फिर दूसरा ये जो लहसुन कलियों वाला है इसको आप कर सकते हैं। तीसरा, नीम का गिलो जो होता है, गिलो का जो पेड़ होता है जानते हैं आप, वो जो नीम के पत जो पेड़ पे चढ़ जाता है गिलोय का जो पौधा होता है, तो अगर आपको वो मिल जाए तो 20 ग्राम उसको ले लीजिए, काली मिर्च 10 ग्राम लीजिए, हल्दी 20 ग्राम ले लीजिए और इसको अच्छे से कूट लीजिए, खूब बढ़िया से कूटिए। इसके बाद में इसको खूब पकाइए। पकाने के बाद जो पूरा है उसको सीधा का सीधा जानवर को खिला दीजिए, तो भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और ये पूरा का पूरा एक बार में खिलाया जाएगा। और नींबू और संतरे का जूस अगर आप पिलाएंगे तो ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत होता है, बहुत ही शानदार ये भी काम करता है। और शरीर के ऊपर नीम का तेल आता है, मार्केट में मिल जाएगा, तो आप उसको लगा दीजिए, तो जो बैक्टीरिया होते हैं, माइक्रोबियल एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है नीम में, तो वो वहाँ पे बहुत ही शानदार रिजल्ट दे देगा। अदरवाइज़ आप नीम की पत्ती को उबालिए खूब बढ़िया से, उसके पानी से उन छालों को धोइए, तो भी आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में, होम्योपैथिक में आपका एक गोयल वेट फार्मा करके एक कंपनी है, उसका एक प्रोडक्ट आता है marigold L S D twenty five. इसमें एक स्प्रे और एक ओरल दवा होती है, इसको आप दे सकते हैं, इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट मिल रहा है, मैंने इसका यूज़ करवाया है, देखा है। अदरवाइज़ आप कैलेंडुला क्रीम आती है, एंटीसेप्टिक क्रीम है, इसको ऊपर से लगाना होता है जहाँ जहाँ पे है छाले। और आर्सेनिक एल्बम 200, मर्कसाल 200, हीपर सल्फर 200, कैलकेरिया फ्लोर 200 और रस्टॉक्स 200, इन सभी को एक समान मात्रा में, जैसे दस दस एम एल अगर आपने लिया, दस दस एम एल पूरा इन सभी को मिलाइए और उसके बाद में जो वो मिश्रण तैयार होगा उसका 20 बूंद दिन में तीन बार देना होगा, सुबह दोपहर शाम, तीन बार में। आर्सेनिक एल्बम, मर्कसाल 200, हीपर सल्फर 200, कैलकेरिया फ्लोर 200 और रक्सटॉक्स 200, इन सभी को एक साथ मिलाना है। मिलाने के बाद में जो मिश्रण है उसका 20 एम एल आप, सॉरी 20 बूंद आपको तीन बार दिन भर में देना है, तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आप चाहे होम्योपैथिक दवा यूज़ कर सकते हैं, आयुर्वेदिक दवा यूज़ कर सकते हैं या फिर एलोपैथिक दवा यूज़ कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है। lumpy skin disease के रोकथाम के उपाय, किस तरह से हम इसका रोकथाम कर सकते हैं। तो सबसे पहला है कि जो बीमार जानवर है उसको अन्य जो जानवर हैं उनसे अलग कर दीजिए, आइसोलेट कर दीजिए, उसको बाहर कर दीजिए, उसको कहीं ऐसा कर दीजिए वहाँ से उनके संपर्क में जो अन्य स्वस्थ जानवर हैं वो ना आए पा, आ पाएँ।
जो संक्रमित पशु है, जो जिसको हुआ है, उसकी देखभाल करने वाला व्यक्ति अगर अलग रहे तो तो बहुत बढ़िया है। मतलब वो जो व्यक्ति उसकी देखभाल कर रहा है वो अन्य पशु की देखभाल ना कर रहा हो तो बहुत बढ़िया है। नहीं तो अगर स्वस्थ पशु की देखभाल करने वाला और जो रोगी पशु है उसकी देखभाल करने वाला व्यक्ति एक ही है, उस व्यक्ति को सबसे पहले जो स्वस्थ पशु हैं उनकी देखभाल करनी चाहिए। जब उनकी देखभाल कर ले तब जाके उसे जो बीमार पशु है उसकी देखभाल करनी चाहिए। और जब बीमार पशु की देखभाल करने के बाद में वो वापस स्वस्थ पशु के पास आया तो उसके पहले कम से कम वो नहा ले और कपड़े जो हैं वो धो ले, तब उनके पास आए। और जो जानवर बीमार है उसको कम से कम चौदह दिन तक तो अलग रखना है। जो वो जानवर हैं स्वस्थ उनसे चौदह दिन तक अलग रखना है। और मैंने आपको गोट पॉक्स वैक्सीन बताई है। गोट पॉक्स वैक्सीन जो स्वस्थ पशु हैं उनमें आप लगवा दीजिए। अगर संक्रमण नहीं फैला है तो ये नहीं फैलेगा उनमें, अगर आप गोट पॉक्स वैक्सीन लगा दे, लगवा देंगे तो। तो यही था वीडियो। कैसी लगी ये वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। और मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।